असलाम वालेकुम दोस्तों इस पहली क्लास में अब हम एड़ोप प्रेमेर के इंटरफेस के बारे में पढ़ेंगे और यह देखेंगे कि हम किस तरीके से एड़ोप प्रेमेर के अंदर एक प्रोजेक्ट बना कर उसमें हम एड़िटिंग शूरू कर सकते हैं तो इंस्टॉलेशन का अमल मुकमल होने के बाद जब आप एड़ोप प्रेमेर को इंस्टॉल करते हैं तो या जब आप एड़ोप प्रेमेर को इस्तेमाल करने लग जाते हैं तो होता यह ही कि जो पहली स्क्रीन आप के सामने आती सिर्भी घ्रता मेरी दो काम किया है उनके हमाले से अलइस आपके सामने आ रही है अगर नहीं भी आ रही तो इसमें आपके सामने न्यू प्रोजेक्ट के हमाले से कुछ मालूमात मांगी जा रही है इसके लावा आपकी प्रोजेक्ट जो आप सेफ करने जा रहे हैं उसकी लोकेशन कहा है वो ब्राउज करके आप मेंशन कर देंगे और उसके बाद जर्नल इसक्रैच डिस्क और इंजेस्ट है वो उसके हमें कुछ ज्यादा काम करनी के जरूत नहीं है लेकिन फिर भी हम इसको बता देते हैं सबसे पहले रेंडर या रेंडर यह क्या है देखें अगर आपके सिस्टम में आपने ग्राफिक कार्ट आपके हार्ड वेर इंस्टॉल्ड है तो उसकी डीटेल यहां पर ह है यानि कि सिस्टम जो प्रोजेक्ट आपकर रेंडर करें तो उसके लिए वो कौन से हार्ड वेर का इस्तेमाल करें तो आपके पास अगर आपके सिस्टम में जीब्यो एक्सिलरेशन मौजूद है यानि की कुडा कार्ड लगा हुआ है तो पिर आपके सामने यह आप्शन यही है कि वो आपकी सिस्टम को और आपकी इस प्रोसेस को एक्सिलरेट करता है ठीक है वो डिजाइन ही सी परपस के लिए होते हैं लेकिन ऐसा हो सकता है कि हमारे कुछ दोस्तों के पास कंप्यूटर इतना अपक्रेडिट ना हो तो उनके पास शायद यह मर्क्यूरी प्रे स्टमाल कर रहा होते हैं और फिर जब उसको रेंडर करना हो तो मजीद उसकी स्पीड कम हो जाती है ठीक है तो यह एक फर्क था कूड़ा ही अगर आपके पास अवेलबाल है तो उसको स्लैक कीजे टाइम कोट जब हम प्रोजेक्ट में जाएंगी तो टाइम कोट की अवाल स के पास कोई टेप मोजूद है तो अगर आप वहीं से डेटा लेना चाहते हैं तो यह आप्शन भी अवेलबल है लेकिन चुके हम इस लेवल पर नहीं जा रहे हैं अभी और नहीं कोई काम है हमारे पास तो हम इसको डिस्टरब्ट नहीं करते हैं अलबता प्रोजेक्ट का करके मैं लोकेशन को चेंज कर देता हूं है था है थीक है अब स्पेल मिस्टेक होगी है लर्ण प्रेमियर प्रोग ठीक है तो लोकेशन के अंदर यह मेरा लोकेशन आ गई है और प्रेमियर प्रोग क्लास वन मेरे प्रोजेक्ट का नाम है बन कर दिया है मैंने और हमें ओके कर दूँगा ओके करने के बाद आप यह देखें कि आपके पास एक इंटरफेस खुल चुका है और यह जो आपको मुक्तर इपॉक्स नज़र आ रहे हैं यह बैसिकली इस एड़ से एक इंटरफेस को कर सकते हैं ठीक है यहां पर आप यह देख रहें कि मुक्तलिफ पैनल का सेट मौझूद है आपको जिस तरीके की पैनल चाहिए बहुत सारे पैनल्स यहां मौझूद है यह बहुत सारे पैनल्स है ठीक है तो यह वर्क स्पेस जिसम कहते हैं ठीक है हम टूल जया आम पैनल से उसको आप दिस्प्ले किया गया है ठीक है यहाँ पहुनिंगे वृध्भ हम यह पे कुछ चीज से इंपोर्ट नहीं कि जब इंपोर्ट करेंगे तो यह जो इन एक्टिव कॉमपोनेंट्स है यह एक्टिव हो जाएंगे थेक़ तो सबसे पहले इस so basically editing and execute की है तक लेर्डि निग पे चले जाते हैं लेर्डिनग पर जाते हैं तो आप नियुक्त आप यह देखे कि हमारा जो अप पैनल है लेर्डिनग पी जाने के बाद हमारे पैनल कुछ इस तरीके से हो गया एसम्बली के अंदर जाए तो हमारा पैनल कुछ इस तरीके से हो गिया यानिके जो हमारा वर्क स्पेस है वो कुछ इस तरीके से है एडिटिंग और अगर कलरेक्शन के अंदर हम जाए तो फिर हमारा पैनल कुछ इस तरीके से है तो यह हमारा पैनल है वर्क स्पेस है आप मु हमारे पास मूजूद है उसमें ये toolbox है जिसको मैंने अपनी सहोलेत के सावावित के हिसाब से यहां भाइडिस्स कि हुआ है ठीक है इसके बात program है timeline है और project के हुआले से हमारे भाक से हमारे पास मूजूद effect controls है और effects के नाम से हमारे पास एक बॉक्स मौजूद है अच्छा सबसे पहले हम हमने जो है हमारा प्रोजेक्ट इसमें हमने अपना तमाम डेटा लेकर आना है डेटा से मुरार वो फोटेज जिस पर आपने एडिटिंग करनी है इसी तरीके से वो तस्वीर हैं जो के आपने अपने प्रोजेक्ट में शामि चाहिए है यह सब एक साद आप आप जैसे से काम करते जाएंगे आप इंपोर्ट करते जाएंगे लेकिन wins दे करेंगे basic edit करेंगे तो सब से सब से पहले हम उसे import कर लेते हैं इंपोर्ट करने के लिए आप double click कर दे या simple drag and drop कर दें वो वीडियो आपके पास आ जाएगी मेरे पास एक यह रेहान साब की वीडियो है बलकि यह चोड़ी हो जाएगी में एक हमने documentary बनाई है इस डॉक्यमेंटी की फुटिज में ले आता हूँ अगर पूर्ट सिक्वेंस है मेरे पास अगcomm की कि पीटि चाफ यह एक वीडियो को हम अपने टाइम-लैंड़ करेंगे अचा आप अगर चाहें तो आप बिन बना सकते confusing अब जाना सकते है और चाहें तो वीडियो को ईक वीडियो के फॉल्ड़ में डाल दें he images को images के folder में डाल دیں audio के folder में डाल दें हम वो भी कर सकते है new bin पर धि क्लिक चेह? यहां पर हम नाम दे देखे, videos और इस video को ड्राय करके , डाल देंगे, इस तरीक चेए ईस तराइडियो का folder होगता है, डवल क्लिक करेंगे तो यह bin के नाम से videos जो वीडियो के नाम से फोल्डर है वो हमारे सामने आ गिया ठीक है ऐसा करने से आपके पास अगर बहुत बड़ा प्रोजेक्ट आपका बनने जा रहा है तो फिर ये एरिया आपका मैस ही नहीं होगा एक और बिन लेने और उस बिन का नाम ले दें आप इमेजिस ठीक है एक और बिन बना ले और उस बिन का नाम आप दे दे आप आडियो ठीक है तो ये तीन आपके पास फोल्डर आ गए और इन तीन फोल्डर के अंदर आप अपने डेटा डाल सकते हैं ताके आप इजी ली उनको आपको ये एरिया मैसी नहीं हो और आपको जो चीज़ आप ला सकें अब हम जाते हैं अपने वीडियो के फोल्डर में या वीडियो के बिन में और यह हमारे पास वीडियो को अगर आप डबल क्लिक करेंगे तो हमारे पास एक सौर्स विंडो में ये वीडियो खुल जाएगी और यहां से यह वीडियो बहुत बड़ी है 35 मिनट की वीडियो है तो अगर आप उस 35 मिनट की वीडियो अंदर कोई खास वीडियो चाहिए एक खास एरिया चाहिए तो वह मांक लगा के आप इसको ड्राइग ड्रॉप कर सकते हैं ठीक आपको पूरी वीडियो लाने के जरूर भी नहीं है लेकिन फिल वक्त हम अभी इस बात नहीं कर रहे हैं मैं सिर्फ और सिव आपको इंटरफेस की बारे बताना चाहरा हुँ तो हम इस विडियो को ड्राइग ड्रॉप करेंगे अपने टाइम डाइड में ड्राइग अड्रॉप करेंगे तो हमारे सामने हमारी टाइम लैन भी एक्टिवेट हो गई और उसके यहां पर जो भी हम काम करेंगे वह हमें या प्रीवीव विंडो में नजार आएका जो भी आपलाऑ करेंगे जो भी और त्थ प्रीवीव विंडो में हम सकते एक किस तरहें आ रहा है ठीक है बास भass आप अपको प्रिव्यू करने के लिए अगर मैं मुझे प्रिव्यू करना है तो यह विंडो है तो बहुत छोटी सी है अब इसको बढ़ा करने के लिए आप या तो इसको सिंपर री साइज करेंगे जो कि एक ठीक अमल नहीं है कर भी सकते हैं लेकिन एक शॉर्टकट मौझूद है और वह शॉर्टकट है यह इसको की कह सकते हैं नहीं इसको यह बिलकुल आपकी कीवोड पर टेप बटन की ओपर एक यह की है और इस की का नाम मुझे नहीं पता क्या है लेकिन अगर इसको प्रेस करेंगे तो इस तरीके से आपकी वीडियो आपका जो जो भी कॉम्पोनेंट उस वक्त होगा वो इनलार्ज ह गई और अपने इजी लिए अपने टाइम लेन को पढ़ सकता हूं और इस पर काम कर सकता हूं दुबारा मुझे इस से इस मौट से बहां निकलने के लिए इसी की को प्रेस करना पड़ेगा तो मैं दुबारा अपने औरिजिनल इंटरफेस पर आगिया अब मैं जरह इस प् सकते हैं इड़र प्रेमिर में जैसे ही इतो बात कर रहे थे हम जैसे ही मैं इसको टाइम लेंड पर इंपोर्ड किया इस वीडियो को इस वीडियो के मुछीिफ आप्शinderंश हमारे पास अवयरम हो गए play बटन शे आप वीडियो को प्ले कर सकते हैं भीक्ति दोस्तों तो यहां इस लेक्टर में हमने बात की अधिशिक्ट गया है और इंटरफेस के मुगतलिफ कॉंपोंट्स क्या है हमने उसकी बादी कर ली थोड़ी बात और लेते हैं प्रोजेक्ट इंडों अंदर हमने यह बना लिए और यह वीडियो भी नहीं आ पास आ गया एफक्क कंट्रोल के अंदर हम जो भी हमारे पास आपस क्लिप या फोटेज या औधियो वोटेवर जो अख हो लोगा वह हमारे पास यहांपे इसके पयर आ जाएएंगे ठीकिए पेरा मिटर कया अन्पे ही बात करेंगे और यह एफेक्ट का हमारे पास फ리र के पैनल है और यहांप ऑड मे पास मौन." आप Bennett झाल झाल